हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Dharm gyan ka marg में। आज हम बात करेंगे तुला राशि वालों के लिए 1 से 30 जून 2024 कैसा रहने वाला है, आपके जीवन में क्या-क्या होने वाला है, किस क्षेत्र में आपको लाभ मिलने वाला है, किस जगह पर आपको सावधान रहना है। लास्ट में बताऊंगे एक अचूक उपाय जिसे करके आप सभी परेशानियों से बचे रहेंगे और अपने भविष्य में आगे जरूर बढ़ेंगे। सभी महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। आपका भाग्य, करियर, प्रेम, वैवाहिक जीवन, स्वास्थ्य, शिक्षा सभी विषय पर प्रकाश डालेंगे। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही घंटी को जरूर दबाइएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचे। comment बॉक्स में हर हर महादेव जय भोलेनाथ जरूर लिखिएगा इनकी कृपा पाने के लिए। दोस्तों, तुला राशि में जन्मे जातकों के लिए यह जून का महीना सावधानी रखने वाला महीना साबित होगा। आपको अपने जीवन के कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सावधानियां रखने की आवश्यकता होगी, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप बड़ी परेशानियों में घिर सकते हैं। सर्वप्रथम तो आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, क्योंकि छठे भाव में राहु, सप्तम भाव में मंगल, पंचम भाव में शनि और अष्टम भाव में बुध, गुरु, सूर्य और शुक्र तथा द्वादश भाव में केतु ग्रह के प्रभाव के कारण आप इस महीने शारीरिक और मानसिक समस्याओं से घिरे रह सकते हैं। इसलिए आपको अपनी तंदुरुस्त जीवन शैली की ओर ध्यान देना ही होगा। आर्थिक रूप से ही यह समय ज़्यादा अच्छा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि अर्थ हानि के योग बन सकते हैं। व्यवसाय में सुधार करने के लिए आपको बहुत प्रयास करने होंगे। हालांकि आपका व्यापार अच्छी गति से आगे बढ़ेगा, लेकिन आपको जल्दबाजी में आकर कोई भी काम करने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। नौकरी करने वाले जातकों को कठिन परिश्रम के बाद थोड़ी युक्तियों और तेज दिमाग का भी इस्तेमाल करना होगा, तभी आप अपनी नौकरी में स्थान बना पाएंगे और पक्के तौर पर नौकरी कर पाएंगे। प्रेम संबंधी मामलों के लिए यह महीना अच्छा रह सकता है। आपको अपने प्रीतम के ओर नज़दीक आने का मौका मिलेगा और आप अपने रिश्ते को लेकर संतुष्ट रहेंगे। आप अपने प्रेमी से नज़दीकियां बढ़ाएंगे। वैवाहिक जीवन में कुछ अच्छी और कुछ बुरी संभावनाएं बन रही हैं। एक तरफ जीवन साथी हर काम को पूरी मेहनत और ईमानदारी से करेंगे, तो वहीं उनके स्वभाव में कुछ बदलाव भी आ सकता है, जो आपके बीच अहम के टकराव के कारण बन सकता है। आपके ससुराल पक्ष में शादी विवाह समारोह हो सकता है, जिसमें आप परिवार सहित शिरकत करेंगे। पारिवारिक जीवन में कुछ अच्छा माहौल रहेगा, लेकिन परिवार के बुजुर्गों का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, इसलिए आपको ध्यान देना होगा। बेवजह की यात्राएं आपके लिए नुकसानदायक साबित हो सकती है, इसलिए यात्रा पर जाने से पूर्व कई बार विचार आप कर लें। करियर के दृष्टिकोण से यह महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। सप्तम भाव से अष्टम भाव अर्थात पंचम भाव में शनि देव विराजमान रहेंगे, जो नौकरी में बड़े बदलाव का संकेत लेकर आएंगे। यदि अभी तक आपके नौकरी में बदलाव महसूस नहीं किया गया है या आपकी नौकरी नहीं बदली है तो अब आपकी नौकरी में बदलाव आ सकता है। आपको एक नई नौकरी प्राप्त हो सकती है। यह नौकरी अच्छी नौकरी होगी और आपको इसमें आर्थिक जोखिम भी कम होगा तथा अच्छे आर्थिक लाभ और सुविधाएं प्राप्त होने के योग बन सकते हैं। छठे भाव में राहु महाराज के विराजमान होने से आपके विरोधी आपके विरुद्ध कुछ भी करने से सौ बार सोचेंगे और शांत रहेंगे, इसलिए आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अपनी ओर से अपने काम को पूर्ण मेहनत से करें, किसी पर भी क्रोध ना करें और किसी तरह की ऐसा करने से नौकरी में आप अच्छी स्थिति में रहेंगे। आपके सहकर्मियों का व्यवहार वैसे तो आपके लिए अच्छा रहेगा, लेकिन कई बार आपकी समझ से परे भी होगा, इसलिए अपनी निजी बातें ज़्यादा किसी से शेयर ना करें ताकि कोई उनका अनुचित लाभ उठा सके। यदि आपकी आर्थिक स्थिति को देखा जाए तो इस महीने आर्थिक तौर पर उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। दूसरे भाव के स्वामी मंगल महाराज सप्तम भाव में विराजमान रहकर वहां से आपके दसम भाव, प्रथम भाव और द्वितीय भाव पर दृष्टि डालेंगे, जिससे व्यापार में लाभ होने के योग बनेंगे। यह महीना स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से कुछ कमजोर रहने की संभावना है, इसलिए आपको सबसे ज़्यादा ध्यान इस महीने अपने स्वास्थ्य पर ही देना होगा। आपके राशि के स्वामी शुक्र महाराज महीने के शुरुआत में ही अष्टम भाव में बृहस्पति, बुध और सूर्य के साथ विराजमान रहेंगे, जिससे स्वास्थ्य समस्याएं परेशान कर सकती है। इस पूरे महीने शनि पंचम भाव में और मंगल सप्तम भाव में तथा राहु छठे भाव में और केतु द्वादश भाव में बने रहेंगे। बृहस्पति का गोचर भी अष्टम भाव में बना रहेगा, जिससे स्वास्थ्य समस्याएं परेशान कर सकती है। महीने के उत्तरार्ध में राशि स्वामी शुक्र आपके भाग्य स्थान में प्रवेश कर जाएंगे। 12 जून को शुक्र का मिथुन राशि में गोचर होगा और बुध भी 14 जून को मिथुन राशि में चले जाएंगे तथा सूर्य भी 15 जून को मिथुन राशि में आ जाएंगे। इसके बाद स्वास्थ्य में सुधार होना शुरू होगा। इस प्रकार महीने का उत्तरार्ध आपके लिए अच्छा रहेगा।
यदि आपके प्रेम जीवन की बात करें तो पंचम भाव में बैठे शनि महाराज प्रेम जीवन को भरपूर प्रोत्साहन देंगे। आप जिनसे प्रेम करते हैं उनके प्रति आपका प्रेम सच्चा है अथवा नहीं नहीं, इसकी पहचान इस वर्ष हो जाएगी। शनिदेव दूध का दूध और पानी का पानी करने में सक्षम है। यदि आप अपने प्रेमी से सच्चा प्रेम करते हैं तो अपने पार्टनर को इसका एहसास होगा और आपका प्रेम और आगे बढ़ेगा। यदि इसके विपरीत हैं तो समझ कर चलिए आपका रिश्ता टूट भी सकता है, क्योंकि शनिदेव सच्चाई और ईमानदारी को महत्व देते हैं। आप अपने रिश्ते को लेकर दीर्घकालीन योजनाएं बनाएंगे और अपने रिश्ते को आगे कैसे बढ़ाया जाए इस पर भी ध्यान देना होगा। अभी अपने प्यार को प्यार ही रहने दें, उससे शादी का नाम लेने की कोशिश ना करें, क्योंकि यह स्थिति अच्छा नहीं है। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपको सफलता मिलने की संभावना कम रहेगी। विवाहित जातकों के लिए समय उतार चढ़ाव से भरा रहने वाला है। जीवन साथी हर काम को बड़ी मुस्तैदी से, हाजिर जवाबी से और जल्दी से करेंगे और आपको प्रसन्न करने की कोशिश भी करेंगे, जिससे एक तरफ तो आपको उनसे प्यार महसूस होगा, लेकिन दूसरी ही ओर आपके जीवन साथी का क्रोध बीच-बीच में आ जाएगा, जो आप दोनों के बीच टकराव का मुख्य कारण बन सकता है। इसलिए अपने दोनों के व्यवहार को संतुलित रखें ताकि आपका पारिवारिक जीवन और वैवाहिक जीवन सामंजस्य सामंजस्य के साथ चलता रहे और आप दोनों प्रसन्नतापूर्वक जीवन व्यतीत कर सकें। संतान की ओर से आप दोनों को शुभ समाचार की प्राप्ति होगी और उनकी उपलब्धि पर आपको खुशी मिलेगी। यह महीना पारिवारिक रूप से अच्छा तो रहेगा, लेकिन परिवार के बुजुर्ग सदस्यों का स्वास्थ्य पीड़ित हो सकता है, इसलिए आपको उनके स्वास्थ्य की ओर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होगी। दूसरे भाव के स्वामी मंगल महाराज सप्तम भाव में विराजमान रहेंगे। जीवन साथी के गुस्से का शिकार पूरे परिवार को होना पड़ सकता है, इसलिए अपनी ओर से आपको ऐसी गलती ना करें कि पूरे परिवार को आपकी जीवन साथी के गुस्से का सामना करना पड़े। आपसी बातचीत से हर समस्या का समाधान किया जा सकता है। कड़वे वचन बोलने से बचें और जीवन साथी को भी परिवार के अहम मामलों में बोलने का अधिकार दें। देवगुरु बृहस्पति, शुक्र और बुध अष्टम भाव में बैठकर आपके द्वितीय भाव को देखेंगे। आपकी वाणी में प्रभाव और मिठास बढ़ेगी। ससुराल पक्ष से भी आपके संबंध बेहतर बनेंगे और वह अपने पारिवारिक सदस्यों से भी अच्छा सामंजस्य बिठा पाने में कामयाब रहेंगे। आपको महीने के उत्तरार्ध में अपने जीवन साथी के भाई बहनों से अच्छे संबंधों का लाभ मिलेगा। आप उनके साथ घूमने जा सकते हैं और उनके साथ समय बिताएंगे।
सारी बातें क्लियर हो गई कि कहाँ आपको सावधान रहना है और कहाँ आपको लाभ मिलने वाला है। अब चलिए जानते हैं उस अचूक उपाय के बारे में। क्या उपाय करना चाहिए आपको? अपनी राशि स्वामी को मजबूत करना चाहिए और अपने गले में शुक्रवार के दिन एक क्रिस्टल की माला यानी कि स्फटिक की माला पहनना चाहिए। कुत्तों को भोजन देना आपके लिए लाभदायक रहेगा। नियमित रूप से माँ दुर्गा की उपासना करना और श्री दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत अच्छा है। यदि किसी बड़ी समस्या से पीड़ित हैं तो अपने घर अथवा मंदिर में रुद्राभिषेक जरूर करा लें, इससे आपको सफलता मिलेगी। उम्मीद करती हूँ कि यह जानकारी आपको पसंद आएगी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।